इस हफ्ते के लिए। अब नई सीरीज की तो शुरुआत हम शुक्रवार को ही कर चुके थे, नया महीना भी अब जब शुरू हुआ है तो इसमें अब जो जिस तरह से लार्ज कैप्स थोड़े से कम बैक करते हुए दिखाई दिए शुक्रवार को, पहले ग्लोबल मार्केट्स का सेटअप समझ लेते हैं डोमेस्टिक मार्केट से पहले। हमने इनफैक्ट एक रिस्पाइट सेशन ना फ्राइडे को यूएस मार्केट से भी देखने को मिला।
जी हाँ,
टेक तो चल ही रहा था, लेकिन अदरवाइज ओवरऑल आपको इंडेक्स में भी थोड़ा रिस्पाइट तो जरूर दिखाई दिया।
देखिए यूएस मार्केट में आपको बता दूं कि अगस्त के महीने में पाँच परसेंट गिरे थे।
हम्म
डाउ, एस एंड पी और नैस्डैक तीनों करीब साढ़े चार, साढ़े पाँच परसेंट के बीच में पूरे विदेशी मार्केट गिरे थे और उसके बाद थोड़ी Short Covering आई। उसका सबसे बड़ा कारण ये रहा कि जो जॉबलेस डेटा आया है वो कमज़ोर आया है और वो बाजार को ये मैसेजिंग दे रहा है कि इमीडिएट एक हाइक नहीं होने वाली है।
हम्म हम्म
सितंबर महीने में अठारह उन्नीस तारीख को एफओएमसी की मीट भी है, तो मेरे हिसाब से अगर आप ग्लोबल रिपोर्ट्स को पढ़ेंगी तो इवनली है, क्योंकि बार बार एफओएमसी के जो ऑफिशियल्स हैं वो कह रहे हैं नहीं साहब और हाइक की ज़रूरत है, और हाइक की ज़रूरत है।
करेक्ट, उसके लिए वैसे ये पॉसिबिलिटी बहुत कम लग रही है।
आ, हमारे जेरोम पावल जी ने अभी लेटेस्ट ही यही बोला जैक्सन होल से भी, लेकिन बाजार कुछ और बात कह रहा है।
राइट
तो बाजार और सेंट्रल बैंकर्स दोनों अलग-अलग दिशा में हैं।
राइट
तो बाजार ये कह रहा है कि इस तरह के डेटा के बाद कि क्या बात कर रहे हैं साहब, देखिए कितना कमज़ोर आया है, उम्मीद से काफ़ी नीचे आया है, तो हाई रे, रेट हाइक, रेट हाइक की ज़रूरत है क्या, क्या उसका केस बनता है?
हम्म हम्म तो टाइटनिंग करनी क्यों है? हाँ,
लेकिन सेंट्रल बैंक बैंकर्स कह रहे हैं कि सस्टेन्ड लेवल पे डेटा अभी भी उतना कमज़ोर नहीं हो रहा है, तो शायद एक रेट हाइक की ज़रूरत है।
करेक्ट,
तो यहाँ से लेके अठारह उन्नीस तारीख तक अगर वाकई में आ, सेंस ये बना कि रेट हाइक नहीं आएगा तो ग्लोबल मार्केट सपोर्टिंग रहेंगे।
राइट।
और इस समय भी देखिए अब एशिया को आ, हमारे गिफ्ट निफ्टी में ये दिखाई दे रहा है कि हाँ शायद वो चेयर आज सुबह भारत को भी मिलनी चाहिए।
हम्म, ये एक्चुअली एक सर्वे मैं भी पढ़ रही थी, ट्वेंटी थर्टी परसेंट ट्रेडर्स ही मान रहे थे कि रेट हाइक आएगा। आप सही कह रहे हैं, दोनों तरफ से कम्युनिटी से डिवाइडेड व्यू दिख रहा है।
डिवाइडेड है भी। आप देखिए फॉल्स ब्रेकडाउन करीब छः या सात बार हमने देखे जुलाई और अगस्त सीरीज में उन्नीस दो सौ पचास, उन्नीस दो सौ चालीस के आसपास जाके, लेकिन first day of September series में सेकेंड हाफ में बारह साढ़े बारह बजे तक कुछ भी एक्शन नहीं हुआ। उसके बाद एक सर, एकदम सरपट दौड़ पड़ा बाजार और एक अच्छी Short Covering की बाइट दिखी कि हमने एक फेज देखी। बाजार में सेंस ये आ रहा है कि छः सात बार जो हम उन्नीस दो सौ, दो सौ पचास तक गए हैं वो फॉल्स ब्रेकडाउन जो है अब उसका दौर शायद खत्म हो रहा है। उसमें एक, एक रीज़न ये भी है कि एफ आई आई की जो सेलिंग बढ़ी हुई थी जुलाई के, जुलाई सीरीज के लास्ट में और काफ़ी अगस्त सीरीज में, शायद वो ख़त्म होने को आ रही है। अगर आप फ्राइडे का एफ आई आई डेटा देखेंगे तो आपको पॉजिटिव व्यू उसके अंदर नजर आएगा। उसके अलावा अगर आप देखिए कहाँ से स्ट्रेंथ आ रही है, जो ग्लोबल सेंट्रिक सेक्टर्स हैं, मेटल चाइना के डेटा के बाद वहाँ तेजी आई, आईटी में लगातार तेजी चल रही है। जी आप कह सकते हैं banks off and on, even Reliance off and on, Reliance और एचडीएफसी बैंक एक दिन चलते हैं एक दिन नहीं। लेकिन अगर आप देखें जो फार्मा, ऑटो, ये स्टॉक्स जो है पूरा मेकअप कर दे रहे हैं कमज़ोरी का। आज की तारीख में आप मेटल्स के ऊपर ज़रूर ध्यान रखिए और सीमेंट पर भी ध्यान रखिए, क्योंकि सीमेंट में और स्टील में प्राइस हाइज की बात आई है, की खबरें आई हैं, तो इनमें इनको थोड़ा बल मिल सकता है बाजार में। लेकिन
आ, पहले तो आपको फिर से बधाई दूंगा, इसरो साइंटिस्ट हमको बार बार मौका दे रहे हैं जश्न मनाने का और इस तरह की उम्मीद जताने का कि अब हम अव्वल नहीं बल्कि अव्वल के भी अव्वल हो गए हैं। अब हम तो आदित्य एल वन भी ले आए हैं।
निम्पी, पहली बात तो मैं आपको बधाई दूंगा कि आपका हेयर कट बहुत ही शानदार लग रहा है इस बार। आपने किसी नई जगह से लग रहा है, किसी नई सैलून में वीकेंड में गए थे आप। आ, बहुत ही शानदार स्मार्ट लग रहे हैं एकदम आप।
हाँ, चेंज किया है, थोड़ा सा चेंज किया है।
हाँ सही है, दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है। भाई बधाई तो होनी चाहिए। एक बार चंद्रमा को काबू में करने के बाद अब हम सूर्य की तरफ आ, अपना अपनी नज़रें गड़ाए बैठे हैं। और मैं आपको बता दूं कि you know जो मैंने पढ़ा, जो थोड़ी बहुत मामूली जानकारी मेरी है कि चंद्रमा के ऊपर तो काफ़ी रिसर्च हुई है, अब हमारे चंद्रयान भी वहाँ पहुँच चुके हैं, लेकिन सूर्य के ऊपर ढेरों रिसर्च अभी बाकी है, क्योंकि उसका प्रताप और उसकी उसका तेज इतना भयंकर होता है कि कोई मशीनरी, कोई हार्डवेयर उसके बहुत करीब पहुंच नहीं पाता है। तो एक स्पेसिफिक लोकेशंस पे ही जाके क्लोजेस्ट आप सूर्य के पास जा पाते हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि वहाँ से क्या रिसर्च निकल के आती है हमारे साइंटिस्ट, और वो मैनकाइंड की और हम सब के बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया भर में आप जीव जंतु ले लें, आप ह्यूमन बींग्स ले लें, यहाँ तक कि हमारे खुद खुद का बॉडी का चक्र भी सूर्य के हिसाब से चलता है। तो सूर्य की रिसर्च बहुत काम आ सकती है इंसानियत के, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन बधाई तो मैं आप सबको, हमारे सारे व्यूअर्स को, देशवासियों को, इन और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड सभी लोगों को भी देना चाहूँगा। जिस तरीके से बार बार, ये दूसरी बार हो रहा है पिछले छः महीने में, ग्लोबल फाइनेंस मैगजीन ने हमारे सेंट्रल बैंकर shaktikanta das जी को number one central banker of the world का खिताब दिया है। और अब तो ये आम बात हो गई है। जिस हिसाब से shaktikanta das जी ने कोविड के दौरान इकोनॉमी की कमाल संभाली, उसके बाद इन्फ्लेशन को कंट्रोल में किया, और ये सब ग्रोथ में किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ ना होने के साथ साथ, तो बहुत ही शानदार लगता है। और आज जब हमारे कैपिटल मार्केट इतने ज़्यादा तेज़ी में है, एक बुल रन चल रहा है, सेंट्रल बैंकर का की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लिक्विडिटी मैनेजमेंट, महंगाई और ग्रोथ, इन सब का तारतम्य बिठाने के लिए तो बहुत मज़ा आ रहा है। और, और मुझे एक तरह से खुशी भी हो रही है, लेकिन मुझे अचंभा नहीं हो रहा है। पूछिए क्यों? वो इसलिए क्योंकि इनके ऊपर महाकाल का आशीर्वाद है, प्रभु का आशीर्वाद है।
वो आशीर्वाद लेने खुद पहुंचे थे वहां।
और हाँ, बहुत शानदार विजुअल्स आए थे, वो पूरे परिवार के साथ पहुंचे थे, उनके साथ डीआरडीओ और दूसरे आ, लोग भी थे, और वो भी विजुअल्स अगर हम दिखा सकें तो।
हाँ, राइट। हम्म
अब देखिए, जिनके ऊपर प्रभु का हाथ है तो उसके बाद उनकी तो वाहवाही पूरे दुनिया में होनी ही है।
हम्म
तो बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा विजुअल था। इनफैक्ट इसके बाद उन्होंने कुछ कमेंट्री भी दी थी कुछ रिपोर्टर्स को महाकाल के दर्शन के बाद।
हाँ, उन्होंने बात भी की। हाँ।
आ, लेकिन हमारे पास विजुअल्स तो हैं, I am sure ये हमारे विजुअल्स हम लेके आएंगे अभी।
लेकिन खुशी की बात है कि <clears throat> हमारे देश की और इकोनॉमी की जो बागडोर है वो अच्छे लीडर्स के हाथ है, अच्छे सेंट्रल बैंकर्स और रेगुलेटर्स, उस, उन्हें पूरी दुनिया अब वाहवाही कर रही है।
बिल्कुल, चलिए, तो ये दूसरा बड़ा प्रेस्टिजियस अवार्ड था जो rbi governor को मिला है और फक्र से पूरे देशवासियों का सर भी ऊंचा है।
में ही आध्यात्मिकता को बांध दिया और साथ ही ऐसी तस्वीर दिखाने के लिए कहा, तो तस्वीर हम आपको दिखा देते हैं। shaktikanta das पहुंचे थे महाकाल के मंदिर में, अंदर की विजुअल्स थोड़े कम है, लेकिन बाहर आके उन्होंने भक्ति भावपूर्ण से क्या कहा, कैसे कह रहे थे, कैसे बात रख रहे थे, उसकी तस्वीरें सिर्फ मैं आपको दिखा सकता हूँ।
तो मैंने बहुत अच्छा दर्शन हुआ और पूजा भी किया महाकालेश्वर जी का, और भगवान के भरोसे, महाकालेश्वर जी के भरोसा भरोसे दुनिया ही चल।
पूरी दुनिया है, वो ये कह रहे हैं कि महाकाल के भरोसे पूरी दुनिया है। देखिए ये एक, एक कॉमन बात है, थर्टी सेकेंड में लूंगा डिम्पी, आप देखिए कितनी खास बात है ये कि हमारे जो सेंट्रल बैंकर्स हैं वो एकदम कमर्शियल एक्टिविटी, एक रेगुलेशन का काम आ, और बहुत एकेडमिक काम करते हैं, राइट। लेकिन उसके बावजूद भी उसके अंदर अध्यात्म प्रभु का और एक डिवाइन कह लीजिए आप कुछ भी नाम दे दें, उनका रोल हमेशा। अभी इसरो के जो चीफ हैं सोमनाथ जी, वो भी एक जगह एक स्पीच देने के लिए गए थे, तो उन्होंने बहुत ही एंशिएंट नॉलेज, जो भारत की जो एंशिएंट नॉलेज है, उपनिषद्स हैं, उनमें भी कई जगहों पे उनका उन्होंने उल्लेख किया और बताया कि कैसे डिवाइन और एंशिएंट नॉलेज आज की साइंस और आज के समय में भी एकदम पूरी फिट बैठती है। लेकिन आगे।